दोस्तों, आज जो वीडियो वायरल हुआ है उस वीडियो के देखने के बाद तो मेरा दिमाग हिल गया। ये तो अहंकार की पराकाष्ठा है। अमिताभ बच्चन भी इंडस्ट्री में होते हैं, शाहरुख खान भी होते हैं, पंकज त्रिपाठी भी होते हैं, नवाजुद्दीन भी होते हैं, राजकुमार राव भी होता है, रणबीर कपूर भी होता है, अजय देवगन भी होते हैं। कोई पाँच करोड़ लेता है, कोई तीन करोड़ लेता है, कोई दो करोड़ लेता है, कोई एक करोड़ लेता है, कोई एक सौ रुपया लेता है। समर सिंह, प्रमोद प्रेमी, कल्लू, यश कुमार, जितने भी हीरो हैं हमारे, गौरव झा, चिंटू, गोलू, भाई हीरो तो ये भी हैं और अभिनेता हैं। ये कहना कि पाँच लाख रुपया से ऊपर कोई नहीं है, ये कौन सी बात हुई? तो, तो हमको कहेंगे कि आप पच्चीस हजार वाला एक्टर हैं, फिर तो हम लोग कहीं गिनती में नहीं है। पैसों से तो पहली बात किसी का मूल्यांकन करना अनर्थ है। और ये कौन सी बात हुई कि पैंतीस लाख रुपया से ऊपर का पिक्चर नहीं जाता है? आप लोगों की फिल्म से कौन प्रोड्यूसर कार खरीद लिया, कौन प्रोड्यूसर ने बंगला खरीद लिया? मुझे अफसोस है कि कल मैंने वीडियो बनाया। सबसे पहले अपने समस्त दर्शकों से, अपने सभी लोगों से क्षमा मांगता हूं। मैं सबको बांधने का काम करता हूं, तोड़ने का नहीं। मैं इसलिए करता हूं क्योंकि मुझे इस बात की चिंता नहीं है कि कोई हीरो मुझे काम देगा। मैं चापलूसी नहीं करता, जो सच है वो सच बोलता हूं। कल मुझे लगा था कि मुझे बोलना चाहिए, मैंने बोला, पर उस वीडियो पर मुझे अफसोस है, मैं अभी डिलीट करता हूं उसको। आप छोटे भाई हो और आपके वो भी सब छोटे भाई हैं, उसमें से कुछ आपसे उम्र में बड़े भी हैं। आपको सामूहिक रूप से फेसबुक पर आकर के क्षमा मांगना चाहिए। किसी को गाली दे करके, अरे वो लोगों ने भी मेहनत की है, रगड़ रगड़ कर आए हैं। मैं समर को जानता हूं, घिसट घिसट के वहां तक पहुंचा हो बच्चा। राजकुमार पांडे जी की इतने साल की तपस्या है कि उन्होंने अपने पुत्र चिंटू को, मैंने चिंटू का मेहनत देखा है, आज पचास लाख तो लेता है वो भी। क्या वो, वो तो हम, मुझे तो लगता है कि अपने मेहनत के बल पे वहां पहुंचा, वो मेहनत नहीं किया। प्रमोद प्रेमी जहां तक पहुंचा वो नहीं मेहनत किया। कल्लू को तो मैं बचपन से देखा हूं। आप, आप अच्छे हो, बाकी लोग बुरे हैं। कैसे सोच लिया आपने, किस तरह से, क्यों इतना गंदा वीडियो बना दिया आपने?
भगवान कृष्ण का आहार है घमंड। और आपके फैन मुझे गाली दें फेसबुक पे, मुझे बुरा भला कहे, मुझे पता है, मुझे मंजूर है, करो जितना गाली देना है दीजिए, लेकिन मुझे पता है जो फैन आपके हैं वही फैन तो उनके भी होंगे, जो प्रशंसक आपके हैं वही प्रशंसक यश कुमार की भी फिल्म देखते हैं, चिंटू की भी देखते हैं, गोलू की भी देखते हैं, निरहुआ की भी देखते हैं, रवि किशन की भी देखते हैं, मनोज तिवारी की भी देखते हैं, पवन सिंह की भी देखते हैं। नहीं, परिवार है, परिवार है और परिवार की रोटी हम सब लोग खा रहे हैं। गलत बात है, एकदम गलत बात है। इतने अहंकार से आकर के मंच पर बोल देना फिर कि ये सब मतलब मुंह से कहने में शर्म आ रही है। मैं चाहे कल्लू हूं, मैंने काम तो करीब करीब सबके साथ किया है। मैं यश कुमार के साथ भी किया है, चिंटू के साथ भी किया है, गोलू के साथ भी किया है, प्रमोद प्रेमी के साथ भी किया है, गौरव झा के साथ भी किया है, समर सिंह के साथ भी किया है, राकेश मिश्रा के साथ भी किया है। हीरो तो सब हैं भाई, अपने अपने लेवल के हीरो हैं। अब रही बात पेमेंट का ऊपर नीचे होना, तो मैंने देखा है कभी एक लाख मिलता है, कभी पचास लाख मिलता है, तो सबके साथ होता है। आपको पचास लाख मिल रहा है तो जीवन भर थोड़ी मिलेगा। आप नीचे भी आएंगे फिर ऊपर जाएंगे, हो सकता है जीवन भर पाते रहे। भाई तमिल, तेलुगु, मलयालम से लेकर के और कोई ऐसी इंडस्ट्री नहीं जहां रवि किशन ने छोड़ा हो कोई काम। जब अभिनेता की बात आएगी तो रवि किशन का तो नाम होगा भैया पहले पे। उन्होंने कभी ऐसी बातें नहीं बोली। मुझे बहुत खुद पर गुस्सा आ रहा है। मैं कल ही सबके सामने आपके बारे में यही बोल रहा था, आप दुनिया के सबसे हम्बल इंसान हैं, फलाना ढमकाना, और आज आपने ये वीडियो। मुझे लोगों ने आज कितनी गालियां दी बोल करके, फ़ोन करके कि आपने ऐसा बोल दिया, ऐसा बोल दिया। मैं अभी भी कह रहा हूं, गलती हर इंसान से होती है, घर का मामला है, इसे अब ज़्यादा तूल मत दीजिए। आपको अपने छोटे भाइयों से क्षमा मांगना चाहिए। क्षमा मांगिए, गलती पर मिट्टी डालिए, पर्दा डालिए, उस बात को ख़त्म करिए। हाँ, इसके बाद भी अगर आपको लगता है आपने गलत नहीं किया तो भाई नमस्कार, आप अपने सिनेमा में मुझे काम मत दीजिएगा, मैं बड़ा पाव की दुकान खोल लूँगा। गांव में खेती कर रहा हूँ मैं तो गांव में ही ज़्यादा रहता हूँ, ठीक है। बहुत लोगों ने अपने सिनेमा में लेना बंद कर दिया है कि आपके भी सिनेमा में काम नहीं करेंगे, लेकिन ये है कि गलत चीज़ गलत है तो मैं गलत पर गलत बोलूँगा। हम इसी रो- इंडस्ट्री की रोटी खाएं, हमने अपने बच्चों को यहीं की कमाई से हमने पढ़ाया है, अपना घर का खर्चा आज तक चलाया है, आगे भी यही से चलने वाला है। तो गलत को गलत बर्दाश्त नहीं करूंगा, जहां बोलना है वहां बोलूंगा।
क्यों भैया, आज अपने कंधों पर यश कुमार फिल्म नहीं बेच रहे हैं क्या? चिंटू अपने कंधे पर फिल्म नहीं बेच रहा है क्या? प्रमोद प्रेमी नहीं बेच रहा है क्या? ठीक है, सबका अपना अपना बजट है, लेकिन आज नॉन सिंग, सिंगर की इंडस्ट्री मानी जाती है, नॉन सिंगर है चिंटू, लेकिन वो किसी स्टार से कम तो नहीं बिकता है। यश कुमार तो सिंगर नहीं है, वो भी अपने कंधे पर फिल्म को बेच रहे हैं। लेकिन अगर ये सड़क पर आकर के चिल्लाने लगे हैं, यश कुमार ये चिल्लाने लगा कि मैं बिकता हूं, मैं ही बिकता हूं, मैं ही बिकता हूं, चिंटू बोले मैं ही बिकता हूं, मैं ही बिकता हूं, बिकता हूं, मैं तो गलत बात है ना। तो ये आप लोगों को शोभा नहीं देता, नहीं शोभा देता ये। आप अपने को एक्टर को, अपने भाई को, मैंने समर सिंह को देखा है आपके लिए बोलते हुए, मैं ज्यादा ना बोल करके भी इतना ही कहूंगा, जो हुआ है बहुत गलत हुआ है। और समस्त दर्शकों से कहूंगा, फैन से कहूंगा कि आप लोग भी अपने शब्द पर और अपने वर्ड पर कंट्रोल कीजिए। गलत बात है ये। किसी को बुरा, सब अपने आप में पावरफुल हीरो हैं, सब अपने अपने में पावर कलाकार। फिर तब ये तो हमारे जो करेक्टर आर्टिस्ट हैं, चरित्र अभिनेता हैं, तो बेकार हैं। ऐसे भी एक महोदय ने एक दिन बोला, कुछ भी कर लीजिए आप चरित्र अभिनेता ही रहेंगे। अच्छा, चरित्र अभिनेता अभिनेता नहीं हो गया है, चपरासी हो गया है। पंकज त्रिपाठी जी क्या हैं, नवाजुद्दीन साहब क्या हैं? सिनेमा में मैं जितना प्रमुखता, वो चाहे प्रमोद प्रेमी हो स्टार है, चाहे संजय पांडे हो स्टार हैं, सु-, सुशील सिंह है स्टार हैं, प्रकाश जैस स्टार हैं, वो नीचे भी है, वो नीलम, अम, दीदी हो, चाहे वो राज कपूर शाही हो, वो चाहे हमारे गोपाल राय हों, विनोद मिश्रा हों, सब स्टार हैं। स्टार नहीं है, इनके, इनके दर्शक नहीं हैं, तो आहत होते हैं भाई। ये तो गलत, बहुत मुझे अच्छा नहीं लगा ये जो मैंने सुना आज का वीडियो। हम लोग पढ़ाई लिखाई का क्या महत्व है भाई, अगर हम लोग इसे गाली गलौज करेंगे फेसबुक पे? बिल्कुल नहीं। मैं अपने समस्त भोजपुरी सिनेमा के तरफ से आपसे अनुरोध करता हूं कि आपकी महानता तभी है कि आपको एक कटसित के तौर पर क्षमा प्रार्थी होना चाहिए, माफी मांगना चाहिए। बाकी आपकी मर्जी, आपका, आपका बुद्धि विवेक, जैसी आपकी मर्जी वैसा आप कीजिए। धन्यवाद।